तो हाँ, टाइटल में आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अगर आप इन स्किल्स को अच्छे से समझ लेते हैं, अच्छे से सीख लेते हैं, आपको अच्छे क्लाइंट्स मिल जाते हैं, तो आप 1 लाख क्या 1 लाख से ज़्यादा भी कमा सकते हैं पर मंथ। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, क्या हाल है? My name is Aman Malik and welcome back to another video. तो आपसे कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जहां मैंने बताया था कि अगर आप 2021 में freelancing स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है। तो उस वीडियो में मैंने स्किल्स का जिक्र किया था कि अगर आपके पास कोई skill नहीं है बट फिर भी आप freelancing में पैसे कमाना चाहते हो कोई skill लर्न करके, तो आप कौन सी skill चुने 2021 में। तो मैंने वहां पर सिर्फ स्किल्स के नाम बता दिए थे, ज्यादा कुछ डिटेल में नहीं गया था। तो मैंने वहां पर पूछा था कि आपको इन स्किल्स के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए या नहीं। तो यार आप सब लोगों ने कहा चाहिए, बिल्कुल चाहिए। तो आप सभी लोगों ने बहुत सारे कॉमेंट्स किए, मुझे डीएम्स किए कि भाई एक डेडिकेटेड वीडियो स्किल्स के ऊपर बना दो। तो स्किल्स के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो हाजिर है। तो हमेशा की तरह वीडियो को शुरू करने से पहले डिस्क्लेमर। तो यार इस वीडियो में मैं उन 6 स्किल्स के बारे में डिटेल में बात करूंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि आप वो स्किल्स कहां से सीख सकते हो। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं ये बताना चाहता हूं कि इस वीडियो के एंड में एक बोनस सेगमेंट भी है। तो अगर आप इन स्किल्स को सीरियसली लेते हो या फिर इस वीडियो को सीरियसली ले रहे हो तो उस बोनस सेगमेंट को मिस मत कर देना। तो now let's get into the video. तो जो हमारी सबसे पहली skill है वो है Programming and Software Development. तो देखा जाए तो ये दोनों अलग-अलग स्किल्स हैं। Programming एक अलग skill है एंड Software Development एक अलग skill है। वैसे ही जैसे Video Editing, ग्राफिक डिजाइनिंग, बहुत से लोग ये सोचते हैं वीडियो एडिटर है तो सब कुछ कर लेगा, कलर ग्रेडिंग भी, ग्राफिक डिजाइन भी, बट ये स्किल्स अलग-अलग होती हैं। तो मैं तकरीबन 2 सालों से freelancing कर रहा हूँ और जितना मैंने freelancing में समझा है, ये जो स्किल्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये वाकई स्किल्स डिमांड में है। आप इसको इंटरनेट गूगल पे सर्च कर सकते हो। ये जितनी भी मैं स्किल्स का जिक्र करने वाला हूँ इस वीडियो में, ये सारी स्किल्स डिमांड में है और अगर आप इनको अच्छे से सीख लेते हो तो आप एक अच्छा पैसा कमा सकते हो। तो हम बात करते हैं Programming and Software Development की। तो देखो यार, इसको सीखने के दो तरीके, या तो आप स्किल शेयर पे चले जाओ, वहां पर कोई पेड कोर्स खरीद लो। स्किल शेयर पे कोर्सेज अच्छे होते हैं और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, यूडेमी है। लेकिन अगर आप इसको फ्री में सीखना चाहते हो तो आप यूट्यूब से सीख सकते हो। YouTube is the best teacher, मैं हमेशा बोलता हूँ। तो मैंने कुछ यूट्यूब चैनल्स शॉर्टलिस्ट किए हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, आप वहां पर जाके ये स्किल्स को सीख सकते हो। तो जो पहला चैनल है वो है Programming with Mosh and the second channel is Intellipaat and the third channel is Code with Harry. तो ये तीन चैनल है, इन चैनल्स पे जाके आप Programming और Software Development सीख सकते हो। तो अब हम आ जाते हैं अपनी दूसरी skill पे, which is Web Design and Web Development. अब ये भी दो अलग-अलग स्किल्स हैं बट इन दोनों को एक में मिला दिया गया है। तो अब Web Design का क्या मतलब है और Web Development का क्या मतलब होता है? तो basically Web Design refers to the appearance and content creation, whereas Web Development refers to the functionality creation and usability testing. मतलब सीधी भाषा में समझ लो, जो Web Design है उसमें जो भी आपके एस्थेटिक्स होते हैं, जो भी आपको दिख रहा होता है, कलर्स और टेक्स्ट और ये सारी चीजें आ गई। और जो Web Development हो गया उसमें उसके सारे अंदर की चीजें आ गई, मतलब जो उसकी Programming है, कोडिंग है, वो सारी चीजें आ गई। तो अगर इसका एक बहुत सिंपल एग्जाम्पल दूं तो ये होगा कि घर का एक ढांचा है बिल्कुल ईंट पत्थर से बना हुआ, वो हो गया हमारा Web Development. उसमें जो हम पेंट कर रहे हैं, जो डेकोरेशन कर रहे हैं, वो हमारी सारी हो गई Web Design. तो हालांकि दोनों अलग अलग स्किल्स हैं बट समहाउ ये मैच करती हैं। तो अब ये skill आप कहाँ से सीख सकते हो? तो ऑब्वियस है आप स्किल शेयर पे एक पेड कोर्स खरीद सकते हो, वो भी बेनिफिशियल है, काफी अच्छे अच्छे कोर्सेज होते हैं। लेकिन वहीं आपको अगर फ्री में सीखना है तो मैंने कुछ यूट्यूब चैनल इसमें भी शॉर्टलिस्ट किए हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तो जो पहला चैनल है वो है जेसी शोल्डर, शोल्डर पता नहीं, I don't know how to pronounce his name, मैं यहाँ पर लिख दूंगा, आ जाएगा। And the second channel is Career Foundry. तो आप इन यूट्यूब चैनल्स पर जाकर ये skill सीख सकते हो। तो यार नेक्स्ट skill पर आने से पहले मैं आपके साथ इन जो हमने दो skills अभी डिस्कस की हैं इनके बारे में एक छोटी सी बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि तो जो अभी मैंने दोनों skills आपके साथ डिस्कस की हैं इनको सीखना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है और इनको सीखने में आपको थोड़ा सा वक्त भी लग सकता है। तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आप थोड़ा सा सब्र करें और इनको अगर वाकई सीखना चाहते हैं तो सीख लें, ये बहुत ही बेहतरीन skills हैं। अगर आपने एक बार इन skills पे अपनी अच्छी कमांड पकड़ ली तो आपको एक अच्छा पैसा कमाने से कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि ये दोनों skills जो अभी डिस्कस हुई हैं, this is the future. हर जगह वेबसाइट बन रही है, हर जगह Programming का यूज हो रहा है। आप सोच सकते हो कि इनका कितना ज्यादा स्कोप हो सकता है। freelancing के अलावा भी आपको बहुत सारे अच्छे फुल टाइम जॉब के ऑफर्स भी मिल सकते हैं अगर आपने इनमें मास्टरी हासिल कर ली, मतलब आप बिल्कुल शहंशाह बन गए इन skills के। मैं यही कहूंगा अगर आप सीख रहे हो तो एवं ही ना सीखो, अच्छे से सीख लेना अगर इनको वाकई सीरियसली ले रहे हो तो। अगर आप ये सोच रहे हो कि यार एक दो महीना सीख लूंगा फिर काम ढूंढना शुरू कर दूंगा, तो ऐसा मत करना, इनको अच्छे से सीख लेना जब तक आपको कॉन्फिडेंस ना आ जाए। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये दोनों skills थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है। तो अब हम बढ़ते हैं अपनी अगली skill की तरफ, which is Social Media Marketing. अब Social Media Marketing का मन भाई क्या मतलब होता है, हमने बहुत जगह सुना हुआ है, इसका मतलब क्या होता है? तो बेसिकली सोशल मीडिया मार्केटर वो होता है जो किसी भी ब्रांड के प्रोडक्ट और सर्विसेज को एक टारगेट ऑडियंस पे एडवर्टाइज करता है। देखो एडवर्टाइज तो कोई भी कर सकता है, बेसिक सिंपल है, आप फेसबुक पे अपना ऐड चला दो। लेकिन यहाँ पर हमें स्पेशलिस्ट क्यों चाहिए होता है? यहाँ पर हमें स्पेशलिस्ट इसलिए चाहिए होता है जिसको एसईओ की नॉलेज हो, यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। तो ये अच्छे से वही कर पाएगा जिसको एसईओ की नॉलेज होगी और जो इसमें एक्सपर्ट होगा। तो ये भी एक skill है जो आप सीख सकते हो और ये भी freelancing में काफी यूज हो रही है। तो देखो यार आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, हर company अपने आप को एडवर्टाइज करना चाहती है सोशल मीडिया पे और उसको एक एक्सपर्ट चाहिए क्योंकि सोशल मीडिया पे बहुत रश हो चुका है। तो आप अपनी टारगेट ऑडियंस कैसे ढूंढोगे? तो मान लो अगर मैं ये एक माइक बेचता हूँ तो ये ऐसा तो नहीं है कि कोई भी माइक खरीद लेगा। कोई गवर्नमेंट जॉब वाला बंदा है, वो अपनी जॉब करता है, उसे किसी बात से कुछ मतलब नहीं है, तो वो ये माइक थोड़ी खरीदेगा। तो ये माइक वही खरीदेंगे जो गेमर्स होंगे या फिर जो कंटेंट क्रिएटर्स होंगे। तो मैं अपनी वो टारगेट ऑडियंस कैसे ढूंढूं? तो ये जो टारगेट ऑडियंस ढूंढने का काम होता है और उन तक वो सही प्रोडक्ट एडवर्टाइज करना, ये सोशल मीडिया मार्केटर का काम होता है। तो ये भी एक skill है, आप इसको आराम से सीख सकते हो, ये कोई ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। तो यहाँ पर भी आप स्किल शेयर पे कोई पेड कोर्स खरीद सकते हो और फ्री में सीखना है तो यूट्यूब पर आ जाइए। तो इसमें मुझे सिर्फ एक ही चैनल मिला है, वो है नील पटेल, आप उनको जाके चेक कर सकते हो, उनका मुझे कंटेंट ठीक लगा, आप वहां पर ये चीज भी सीख सकते हो। तो अब हम बढ़ते हैं अपनी अगली skill की तरफ, which is Graphic Design. अब Graphic Design होता क्या है? मतलब आप जो भी किसी भी ब्रांड के लोगो देखते हो, उनके पोस्टर्स देखते हो, फिल्म के पोस्टर्स देखते हो, कहीं पर ऑनलाइन आप कोई भी डिजाइन देखते हो, तो वो एक ग्राफिक डिजाइनर का ही काम है। सिंपल है, मुझे नहीं लगता कि Graphic Design के बारे में मुझे आपको ज्यादा बताना चाहिए, आपको ऑलरेडी पता होगा, मेरी इतनी वीडियोज में मैं जिक्र कर भी चुका हूँ और ये बहुत ही ऑब्वियस है Graphic Design. मैं यहाँ पर ये क्लियर करना चाहूंगा कि the right use of software is very important. आपको सही सॉफ्टवेयर सीखना चाहिए। एक तो आपको आता है किसी सॉफ्टवेयर, आपको कोई भी सॉफ्टवेयर आता है वो ठीक है, लेकिन अगर आप सीख रहे हो तो क्यों ना आप एक सही सॉफ्टवेयर पर सीखो। जैसे कि अगर आप Graphic Design में अपना करियर सोच रहे हो या इसमें freelancing करना चाहते हो तो मैं यही कहूंगा कि आप अडोब इलस्ट्रेटर पर सीखो। आपको यूट्यूब पर बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेज मिल जाएंगे। अडोब इलस्ट्रेटर से लेकर कोई क्रैश कोर्स देख लो, किसी की कोई अच्छी सी क्लास देख लो। इसमें खैर मैं कोई चैनल रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि Graphics Design के ऊपर बहुत से लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे क्रैश कोर्सेज और मास्टर क्लासेस बना रखी हैं। तो आप यूट्यूब पर सर्च करोगे आपको सैकड़ों मिल जाएगी। बस आपको क्या करना है, अपना फोन उठाना है इस वीडियो के बाद Graphics Design ट्यूटोरियल या फिर अडोब इलस्ट्रेटर ट्यूटोरियल। आप अडोब इलस्ट्रेटर और अडोब फोटोशॉप ये दो सॉफ्टवेयर सीख लो, आपका Graphics Design उसी में आ गया, सारा Graphics Design उसी में आ गया। अब उससे कुछ भी कर सकते हो Graphics Design से रिलेटेड। तो अब हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट फील्ड की तरफ, which is, समझ गए होगे आप लोग, Video Editing. ये हमारा काम है, ये हमारा धंधा है। तो यार इसमें मैं यही कहूंगा, Video Editing तो सबको ही पता है। ये जो आप वीडियो देख रहे हो ये पहले शूट हुई होगी, अब फिर ये आप एडिटेड वीडियो देख रहे हो, तो यही एक एडिटिंग है। यहाँ पर जो टेक्स्ट आ रहा है, पीछे जो बैकग्राउंड म्यूजिक बज रहा है और ये कलर ग्रेडिंग हुई हुई है, यही Video Editing है। देखो Video Editing में तो मैं सेल्फ प्रमोशन करना चाहूंगा कि आप मेरे चैनल पे वीडियोस देखो, मैंने Video Editing के ऊपर बहुत सारी वीडियोस बना रखी है, तो मेरी Video Editing की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। और मैं बहुत जल्द अडोब प्रीमियर प्रो का क्रैश कोर्स रिलीज करने वाला हूँ। यार उसको रिलीज करने में पता है मैं डिले क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैं बहुत सारे क्रैश कोर्सेज ऑलरेडी यूट्यूब पर देख रहा हूँ और बहुत सारी जो मास्टर क्लास लोगों ने बनाई है प्रीमियर प्रो से रिलेटेड, मैं उनको देख रहा हूँ कि यार जो इनका समझाने का तरीका है मैं सिंप्लीफाइड कैसे कर सकता हूँ। तो मैं उसी में ये भी लगा हुआ हूँ कि मैं इसको सिंप्लीफाई कैसे करूँ, और आप सॉर्ट ऑफ कह सकते हो कि मैं उसकी स्क्रिप्टिंग कर रहा हूँ। और मैं ये नहीं चाहता कि यार मैं एवे ही कुछ भी आपके सामने फेंक दूं और आपको समझ में ना आए। तो मैं एक ऐसा क्रैश कोर्स बनाना चाह रहा हूँ जो आपके दिमाग में छप जाए, आपको अच्छे से समझ में आ जाए और वो बाकी क्रैश कोर्सेज से भी अलग हो। अब देखो मैं कब उसकी स्क्रिप्टिंग कंप्लीट करता हूँ और कब अपने चैनल पर अपलोड करता हूँ, बट मैं यही कहूंगा कि आप Video Editing में तो मुझको ही फॉलो करें। तो I know मैं पाँच छह सालों से एडिटिंग कर रहा हूँ, प्रीमियर प्रो पे ही कर रहा हूँ, मैं आपको बहुत अच्छे से सिखा सकता हूँ। मेरे जो ऑलरेडी ट्यूटोरियल्स मेरे चैनल पर हैं आप उनको देखें और फिर वेट करें, मैं बहुत सारे अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स लाने वाला हूँ। तो अब हम बात कर लेते हैं अपनी आखिरी skill की, which is content creation. अब यार ये जो skill है ना, ये थोड़ी सॉर्ट ऑफ पैशन ओरिएंटेड है कि मतलब अगर आपको लिखने का शौक है ना तब आप इसमें काम ढूंढ सकते हो। तो विदाउट पैशन आप उतना अच्छा नहीं लिख पाओगे और शायद आप उतना अच्छा लिख भी लो, I don't know, but मैं यही कहूंगा कि अगर आपका थोड़ा बहुत भी पैशन है लिखने पे तो आप इसमें आना। हाँ वीडियोस आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी, मुझे तो खैर इतनी नहीं मिली क्योंकि मैं यार ये समझता हूँ कि ये थोड़ा पैशन ओरिएंटेड skill है। आप ये नहीं कह सकते अगर मुझे लिखना पसंद नहीं है तो मैं बहुत अच्छी स्क्रिप्ट लिख दूंगा, शायद लिख भी दूं, लेकिन 98% ऑफ the chances हैं कि मैं नहीं लिख पाऊंगा क्योंकि मेरा सॉर्ट ऑफ इंटरेस्ट ही नहीं है। हाँ अगर मुझे मूवीज देखने का शौक होगा, मुझे बुक्स पढ़ने का शौक होगा तो मैं शायद अच्छी एक कोई चीज़ लिख दूं। बट मैं यही कहूंगा कि कंटेंट क्रिएशन में आपका थोड़ा सा भी पैशन है ना तो आप फिल्म मेकिंग से रिलेटेड बुक्स पढ़ना शुरू कर दो, स्टूडियो बाइंडर और फिल्म रायट इस तरीके के चैनल्स को फॉलो करना शुरू कर दो, बस आपका काम हो जाएगा। और कंटेंट क्रिएशन भी एक बहुत अच्छी फील्ड है। आप यूट्यूब पे हज़ारियों चैनल्स हैं, टीवीएफ ले लो, ऑल राइट ले लो, इस तरीके के चैनल्स के लिए आप कंटेंट लिख सकते हो और हर ब्रांड को अपने कंपनी के लिए ऐड बनवाना है, फिल्म में कंटेंट की जरूरत तो हर जगह है। अगर आप अच्छा लिख सकते हो तो ट्राई करो, बहुत आगे तक जा सकते हो। तो ये तो हो गई हमारी छह स्किल्स जिसके बारे में हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया। तो अब बात करते हैं उस बोनस सेगमेंट की जिसका मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में जिक्र किया था। तो देखो वो बोनस सेगमेंट ये है कि इस वीडियो के आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको एक लिंक मिलेगा, तो उस लिंक में एक पीडीएफ है, उस पीडीएफ को जाइए और डाउनलोड कर लीजिए। अब अमन भाई उस पीडीएफ में है क्या? तो यार बेसिकली उस पीडीएफ में क्या है कि मैंने सारी स्किल्स को लिखा है और हर स्किल के साथ मैंने एक या दो या तीन या चार जितनी भी मुझे बेस्ट वीडियोस मिली वो बेस्ट वीडियोस के लिंक उस स्किल के नीचे हैं। तो जाइए, जो भी आपको स्किल सीखनी है उस स्किल को देखिए, उसके नीचे देखिए आपको कितने वीडियोस के लिंक मिलते हैं और वो सारी बेस्ट वीडियोस मैंने अटैच की हुई है वहां पर। तो आप इन वीडियोस को देख के इन स्किल्स के बारे में और सीख सकते हो। तो ये था हमारा बोनस सेगमेंट। और मैं ये भी सोच रहा था कि मैंने इन स्किल्स के बारे में आपको डिटेल में बता दिया है, तो क्यों ना यार जो बेस्ट वीडियोस हैं उनको भी अटैच कर दिया जाए, क्योंकि जब मैं इस वीडियो की स्क्रिप्टिंग कर रहा था तो मेरे सामने बहुत सारी वीडियोस आ रही थी और मैं ये चाह रहा था कि जो मेरी ऑडियंस है वो भी इन वीडियोस को देखे और कुछ सीखे। अब ये वैसा ही हो गया कि मैंने आपको थाली में परोस के दे दिया कि भाई ये लो खा लो अब बस, तो बस आपको हाथ चलाना और खाना है। तो चलो ये तो मजाक की बात हो गई, लेकिन कहने का मतलब ये है कि आपको अब इन स्किल्स को सीखना है अच्छे से और पैसे कमाने हैं। तो ये वीडियो सिर्फ आपको यार गाइड कर सकते हो। यार कोई भी वीडियो हुई, कुछ भी हुआ, उस वीडियो के नीचे आपको कोई रेसिपी नहीं मिल जाएगी, बस वो आप पानी में घोल के पियोगे और आप सुबह उठोगे अरे मुझे तो सब आता है यार जो वीडियो में बताया था, ऐसा नहीं होता है। तो मैंने आपको इन स्किल्स के बारे में अच्छे से समझा दिया, यूट्यूब चैनल्स भी रिकमेंड कर दिए और बोनस सेगमेंट में बेस्ट वीडियोस के लिंक भी दे दिए। अब बस आपको सीखना है और थोड़े पेशेंस रखने और अच्छे से क्लाइंट्स ढूंढने। क्लाइंट्स ढूंढने से रिलेटेड भी मेरे चैनल पे एक वीडियो ऑलरेडी आ चुकी है, पिछले साल मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी में बनाई थी, आई बटन में आ जाएगी, देख लेना। और एक वीडियो का अपडेटेड वर्जन भी बहुत जल्दी मैं रिलीज करने वाला हूँ। तो I think this is it, इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, stay safe and Aman out.